इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि prepaid सिम और postpaid sim में क्या अंतर है, इसी के बारे में बात करेंगे। तो देखते रहिए, आपको जानकारी मिलेगी कि prepaid सिम क्या होता है, postpaid sim क्या होता है और इन दोनों में अंतर क्या होता है। ये सब चीज़ें आपको पता चल पाएंगी। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे prepaid सिम के बारे में। तो prepaid, इसी से पता चल रहा है कि यहाँ पे पहले हमको पेमेंट करना पड़ता है, तब जाके हम इनकी सर्विसेज को यूज़ कर पाते हैं। prepaid में क्या है कि आपको यहाँ पे पैसे देने होंगे, उसके बाद आपको कोई प्लान मिलेगा, उसमें जो भी बेनिफिट मिलेगा वो आपको उस एक वैलिडिटी पीरियड मिल जाएगी, उस वैलिडिटी पीरियड तक वो बेनिफिट आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन postpaid का सीन टोटली अलग है। यहाँ पे क्या है कि आपको यहाँ पे कोई कनेक्शन, postpaid कनेक्शन लेना होता है और कुछ मंथली या ईयरली प्लान लेने होते हैं। उसमें जो भी प्लान आप सेलेक्ट करते हैं उस बेसिस पे आपको बेनिफिट मिलेगा और आपको यहाँ पे लिमिटेड नहीं अनलिमिटेड चीज़ें मिल जाएंगी। लेकिन पैसे आपको पहले थोड़ा ही देना है और बाकी सब बिल वाला सिस्टम रहेगा यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे prepaid में ऐसा सिस्टम नहीं है। यहाँ पे सबसे पहले आपको पैसे देने पड़ते हैं और उसके बाद आप सर्विसेज को यूज़ कर पाएंगे। और postpaid में जस्ट उल्टा है, आप पहले सर्विसेज यूज़ कर लेंगे, उसके बाद जैसे आप यूज़ करेंगे, जैसे होता नहीं हमारे घर में इलेक्ट्रिक कनेक्शन, तो जैसे बिजली आती है और जितना भी बिजली हम यूज़ करते हैं उसके बाद मंथली या छः महीने पे जो भी हम बिल आता है उस हिसाब से पेमेंट करते हैं। तो ठीक ऐसा ही है postpaid. यहाँ पे एक बहुत बड़ी चीज़ ये है कि एक जो मेजॉरिटी ऑफ यूज़र हैं वो भाई यहाँ पे prepaid सिम को यूज़ करते हैं, और जो बिजनेस क्लास वाले होते हैं या फिर जो बड़े लोग होते हैं वो यहाँ पे postpaid सिम का इस्तेमाल करते हैं। तो prepaid सिम हम सभी के लोगों के लिए है, क्योंकि ये सस्ता होता है, अफोर्डेबल होता है और हम सभी लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। वहीं पे अगर postpaid सिम की बात करें तो थोड़ा ये महंगा होता है और बिजनेस क्लास वाले लोगों के लिए सस्ता पड़ता है, क्योंकि उन्हें ज़्यादा कॉल्स करने होते हैं, ज़्यादा डेटा यूज़ करना होता है, तो उस हिसाब से उनको ये वो चीज़ें सस्ता मिल जाती हैं। घुमा फिरा के अगर हम बात करें तो यहाँ पे prepaid जो है वो हम लोगों के लिए सस्ता है, क्योंकि यहाँ पे जो प्लान के प्राइजेस हैं वो कम होते हैं। वहीं पे अगर postpaid की बात करें तो वहाँ पे प्लान की जो प्राइजेस हैं वो ज़्यादा होते हैं, इसलिए वो बिज़नेस क्लास वाले लोग जो होते हैं उनके लिए वो सस्ता होता है, क्योंकि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा डेटा या फिर ज़्यादा कॉलिंग करनी होती है, तो इस हिसाब से उनके लिए वो आसान होता है। और यहाँ पे बिज़नेस क्लास लोगों के लिए एक चीज़ और अच्छी हो जाती है कि जो भी इनका जो एक्सपेंसेस है वो यहाँ पे postpaid सिम में ईज़िली सब कुछ पता चल जाता है, सबका यहाँ पे डेटा उनको आसानी से मिल जाता है। और वहीं पे prepaid में क्या है कि prepaid में आपको अगर आपका डेटा ख़त्म हो रहा है तो आपको अलग से प्लान डलवाना पड़ता है, और फिर वहीं पे अगर आपका प्लान ही ख़त्म हो रहा है तो भाई प्लान तो रिचार्ज करना ही पड़ेगा ना।
एक और चीज़ आपको मैं बता दूं, अगर आप prepaid सिम यूज़र हैं तो आप यहाँ पे एक दिन का, दो दिन का या एक हफ्ते, एक महीने या एक साल का रिचार्ज आप करवा सकते हैं। लेकिन वहीं पे पोस्टपेड जो यूज़र होते हैं वो एक महीने का प्लान या फिर एक साल का प्लान सब्सक्राइब कर सकते हैं, फिर उस बेसिस पे उनको बिल पेमेंट करना होता है। तो यही कुछ बेसिक सा डिफरेंस है prepaid और पोस्टपेड में। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी चीज़ छूट गया हो, अगर आप पोस्टपेड यूज़र हैं, कोई चीज़ यहाँ पे छूट गया हो तो आप हमें comment सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आप prepaid यूज़र हैं, कोई चीज़ छूट गया हो तो वो भी आप बताइएगा comment सेक्शन के अंदर। और यहाँ पे अगर कोई भी अपडेट करना होगा तो मैं अपने ब्लॉग पोस्ट में कर दूंगा। और आपको अगर इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए तो आप हमारा ब्लॉग पोस्ट पढ़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी इसके बारे में डिटेल में पता चल पाए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि टेलीकॉम से रिलेटेड ऐसी वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, टिल then good bye.